और आज मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट कुछ सर्कीट सॉल्व करके बताऊंगा तो सबसे पहला है हम लोग कोईशन इस रेजिस्टन्स के थुरू होगा यानि ऑप्शन है यहां पे 200 ohm के क्रॉस 500 ohm के क्रॉस तो इस टाइप के सर्कीट को सॉल्व करने के लिए देखिए सबसे पहले आपको बेसिक समझना है तो देखिए आप मैंने 200 ohm का रेस्टन्स यह वोल्टे सॉस लगा दिया अब सबस पहले यहां पर i equal to क्या हो जाएगा भी divided by R यानि वोल्टेज बटा रेस्टन्स वोल्टेज है हम लोगा 200 ohm लिख दिये हैं रेस्टन्स है हम लोगा 200 यानि यह जब डिवाइड होगा तो यह आ जाएगा 1 amp यानि इसके क्रॉस जो होगा हम लोगा करेंट जो होगा इसका व 1 amp ठीक है अब देखें यहां पर अपको ध्यान से थोड़ा समझना यह जो 1 amp राइस रेस्टन्स के क्रॉस यानि यहीं 1 amp जो है इन तीनों रेस्टन्स के क्रॉस जाएगा यहीं करेंट इस तीनों पैलल सर्कित में डिस्ट्रिब्यूट होगा तो सिंपल सी बात है यह जो ड दाइसु रेस्टन्स के क्रॉस लेकिन जब हम लोग करेंट निकालेंगे तो 1 amp से यहां पर कांशत क्रॉस और होगा ठीक है तो यह सिंपल था लेकिन इसके लिए कॉंसेट था चलिए अब हम नेक्स्ट पोशन जो है यह हम लोग का सर्कित है और इसमें निकालना है आरटेक और यह point है L और M, यह लिए M के रॉस हम लोग को resistance find out करना है, तो देखें, सबसे पहले यहां पे समझना है, इस point जो दीया रहात है, इस point को लेकर चलना आपकता है, हम लोग को, अमाल दिए हम लोग current flow कर रहे हैं, ठीक है, अभी current जाएगा यहां पे, यहां पे यहां पे, यह कि यह दोनों रेजिटेंस हम लोगा स्पीरीज है तो इसका हर रिक्वरेंट क्या हो जाएगा यह हो जाएगा हम लोग का 6 प्लस 14 यानि 20 ओम और यह रेजिटेंस हम लोगा कुछ इस तरह से होगा देखें यहां पर डॉख करता हूं इन दोनों को एक रेस्टेंस लगा करके यह हमारा सर्कीट बनेगा कुछ इस तरह से बनेगा अब देखिए यहां से फिर से हम लोग करेंट जब डिस्टिबूट करेंगे तो यह दोनों यानि यह और यह आपस में पैरलल है ठीक है इन दोनों का पैरलल क्या हो जाएगा यानि अब देखिए मैं आपको थोड़ा सा ट्रिक देता हूं जब हम लोगा सेम रेस्टेंस पैरल में हो यानि कहने का मतलब यह भी 20 ओम है और यह भी 20 हो मैं जब इस तरह का केस आए पैरलल में तो इसका रिक वेलन्ट हो होता है जेश्ट इसका आधहा हो जाता है यानि इन दोनों पीर रिक और जो हो जाएगा 10 ठीक है यानि आपको सॉल्व करने कोई जो नहीं हम डायक्ट याद रखें तो यह हो जागा 10 ohm ठीक है अब देखिए इस तरह से हम लोगा जब यह रेजिटन्स सॉल्व करेंगे और फिर हम लोगा फाइनल सर्किट कुछ इस तरह से बनेगा यानि उन तीनो रेजिस्टन्स हो गया यह पहले से था हमारा 10 ohm और यह ओल्रेडी था 20 ohm यह पॉइंट था L और M ठीक है अब देखिए इस पॉइंट के हिसाब से यहां पर यहां पर देखिए इस पॉइंट के हिसाब से यह दोनों जो हम लोग का यह सेरीज हो जाएगा क्योंकि यहां पर जो करेंट फ्लोग आई वही करेंट इस सर्किट में फ्लोग होगा यानि यह दोनों रेजिस्टन्स हो है हम लोग का यह सेरीज है यह तो इन दोनो तो यह हम लोग का यह दोनोर रिष्टन सेरीज में और यह हो जाएगा 20 हम जो यह पारलल है, तो इसको हम लोग क्या लिखेंगे, इन दोनों को जोडएंगे तो 20 हो जाएगा और यह पारलल 20, 20 पारलल 20, तो इसका मैंने बताया था, जब इस तरह से case order suggest अधा हो जाता है, यहा यानि यह हो जाएगा 400 by 40 और यह 10 से 10 cancel हो गया और यह आएगा 10 तो इस तरह से हम लोग इस circuit को solve करते हैं इस तरह 10 ohm होगा और यह बहुत ही important है इस तरह का circuit एक्जाम में repeat करता है यह question actually repeat किया गया है इसलिए मैंने अपने यह MCQ question में डाला है तो